हेलो, नमस्कार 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 सभी को बहुत सारा नमस्कार। और हम YouTube live पर पहली बार जुड़े हैं यहाँ पर और देखते हैं हम YouTube live पर कनेक्ट हो रहे हैं। YouTube live पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है ANKIT BINJWA और हम YouTube live पर ले रहे हैं हमारा सेशन जो है प्राचीन भारत का इतिहास। प्राचीन भारत के इतिहास के सेशन में अब हम यहाँ पर जुड़ रहे हैं, ठीक है। अब इसमें हम कवर करने वाले हैं, इसके दो तीन लेक्चर, तीन लेक्चर पहले मैं पढ़ा चुका हूँ YouTube live पर, अब आया हूँ। तीन लेक्चर आपको YouTube पर अपलोडेड मिल जाएंगे, है ना। कल ये अपलोड हो जाएंगे संडे को, ठीक है। आज मैं इस YouTube session को लाइव चला रहा हूँ। I hope आपको आवाज़ आ रही होगी, एकदम क्लियर होगी। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। चलिए चलते हैं हमारे सेशन की तरफ। हम इसमें लेकर आए हैं, चेक कर लेते हैं वॉइस भी, सब चीज़ें प्रॉपर है।
चलिए चलते हैं हमारे सेशन की तरफ।
चलिए सब कुछ क्लियर है, सब कुछ अच्छा चल रहा है। हम आगे की तरफ बढ़ जाते हैं। देखिए प्राचीन भारत के इतिहास में हम इसके पहले स्रोतों के बारे में बात कर चुके हैं बहुत सारी, है ना। स्रोतों के बारे में हमने बात कर चुके हैं। हम यहाँ पर पुरातात्विक, हमने यहाँ पर पुरातात्विक स्रोत देख लिए, है ना, जिसमें हमने अभिलेख, अभिलेख के बारे में हमने बात करी। फिर हमने यहाँ पर सिक्कों के बारे में बात करी, सिक्कों के बारे में बात करी, स्मारक, स्मारक इसके पहले वाले लेक्चर में हम सब कुछ देख चुके हैं, तीन लेक्चर हम देख चुके हैं। उसके अलावा हमने बौद्ध, बौद्ध और जैन साहित्य के बारे में भी देखा, ठीक है। वहां से भी हमारे स्रोत मिलते हैं। अभी हम सिर्फ स्रोत देख रहे हैं ना, बौद्ध जैन हमने पढ़ के खत्म नहीं कर दिया, ये आप ध्यान रखना। बौद्ध जैन हमने पढ़कर खत्म नहीं कर दिया है, ये हम सिर्फ स्रोतों के बारे में यहाँ पर जानकारी ले रहे हैं, ठीक है। तो हम आगे की तरफ चलते हैं और कंटिन्यू करते हैं हमारा सेशन। देखिए ये हम पढ़ चुके हैं इतिहास के ब्राह्मणेतर स्रोत, जैन बौद्ध हमने बताए थे, ये सब हो चुका है। लौकिक साहित्य हमने बता दिए थे, ठीक है। विदेशी यात्रियों का वर्णन हमने बता दिया था। आज का जो सेशन होगा हमारा होगा मध्यकालीन इतिहास के स्रोत। मध्यकाल में इस इतिहास के क्या स्रोत देखे गए, मध्यकालीन इतिहास की जानकारी हमें किन स्रोतों से मिलती है, उन स्रोतों के बारे में हम यहाँ पर जानकारी लेते हैं। देखिए प्राचीन की बात करें, है ना, यहाँ पर सब चीजों को देख लेके चलते हैं। प्राचीन इतिहास, तो प्राचीन इतिहास में क्या है, संदेह है। प्राचीन इतिहास में हमारा संदेह है और संदेह के आधार पर हम सिर्फ जो अलिखित, अलिखित साक्ष्य, अलिखित साक्ष्य पर आधारित है, प्लस जो अवशेष है अवशेष पर आधारित है, अलिखित और अवशेष वाले साक्ष्य पर ही हम आधारित यहाँ पर हो जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो अपठनीय, अपठनीय साक्ष्य है उसी पर आधारित होते हैं, ठीक है। इनसे हमें ज्यादातर जानकारी नहीं मिलती है, ज्यादातर हम अंदाजा ही लगाते रहते हैं, अंदाजा लगाते हैं कि किस प्रकार से ऐसा हुआ होगा, जैसे हड़प्पा सभ्यता और ये सब हो गए। लेकिन यदि हम बात करें, यदि हम बात करें मध्यकाल की, मध्यकाल के इतिहास के स्रोत की बात करें तो इसके स्रोत क्या है, अच्छे से हमारे पास अवेलेबल है, है ना, क्योंकि मध्यकालीन जो इतिहास है इसमें इतिहास को लिखना, है ना, इतिहास को लिखना शामिल था, है ना, इसमें इतिहास को लिखना शामिल कर लिया गया था, है ना। इसीलिए सभी राजा अपने साथ में इतिहासकार लेकर चलते थे, इतिहासकार, है ना। इतिहासकार अल्टीमेटली कुछ इतिहासकार लेकर चलते थे और कुछ जो होते थे जो उनके बखान करते थे, है ना। राजाओं को होता है कि उनकी तारीफ की जाए, है ना, तो उनका तारीफ करना, उनकी चीजों का बखान करने वाले लोग उनके साथ में निरंतर बने रहते थे, ठीक है। तो उस आधार पर यदि ये बात की जाए, है ना, तो ऐसे लोग उनके साथ में शामिल हुआ करते थे और उनके द्वारा बखान किया गया या लिखा हुआ, लिखा, है ना, वही क्या कहला जाते हैं, वही हमारे क्या हो जाते हैं, स्रोत हो जाते हैं। उनने जितना भी लिख दिया वही हमारे लिए वर्तमान स्थिति में क्या बन जाते हैं, स्रोत बन जाते हैं। उन्हीं स्रोतों के आधार पर हम यहाँ पर आज बात करने वाले हैं। ये स्रोत हमारे कैसे हो जाते हैं, है ना, ये स्रोत हमारे बहुत ही उन्नत स्रोत होते हैं, है ना, उन्नत स्रोत होते हैं, ठीक है, जिसमें बहुत सारी आ, उनकी तारीफ में लिखे हुए या फिर उनके द्वारा या फिर उनके लोगों द्वारा सुझाए गए, लिखे गए, है ना, ये सब स्रोत इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। तो चलिए हम आगे की तरफ देख लेते हैं कि कौन-कौन से स्रोत हमने देखे, है ना। तो यहां पर सबसे पहले आते हैं साहित्यिक स्रोत, साहित्यिक स्रोत, है ना, जिसमें हमको साहित्य के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो साहित्यिक स्रोत को क्या कर देते हैं, दो भागों में विभाजित कर देते हैं। साहित्यिक स्रोत को भी दो भागों में विभाजित करते हैं। तो पहला हो जाता है धार्मिक, पहले धार्मिक साहित्यिक स्रोत हो जाते हैं, और जो दूसरे हो जाते हैं वो हो जाते हैं धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष साहित्य हो जाते हैं, धार्मिक स्रोत हो जाते हैं और धर्मनिरपेक्ष हो जाते हैं। धार्मिक मतलब जो धर्म के आधार पर लिखे गए और धर्मनिरपेक्ष मतलब जो बिना धर्म को बताए हुए यहाँ पर लिखे जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा दूसरे स्रोत जो होते हैं, है ना, दूसरे स्रोत जिनको हम बोलते थे क्या, है ना, तो धर्मनिरपेक्ष और धार्मिक, उसके अलावा हमने कौन सा देख लिया, दूसरे हो जाते हैं पुरातात्विक, पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत जैसे कोई इमारत बनी है, किसी इमारत के बारे में बात कर लो, कोई मंदिर है, कोई मंदिर है, या फिर अन्य अन्य चीजें, या फिर सिक्के, सिक्के, अभिलेख, अभिलेख ये भी इसी के अंदर शामिल होते हैं, या फिर कोई क्या है, किसी की जीवनी, है ना, जीवनी हमको मिलती है, या फिर कोई जीवनी किसके ऊपर लिखी हुई, शिलालेख, शिलालेख, लेख हमको मिलता है, है ना। ये सब साक्ष्य हमारे क्या हो जाते हैं, पुरातात्विक। देखिए जीवनी इसमें शामिल नहीं होगी, सॉरी, है ना, जीवनी तो इसका हिस्सा है, है ना, धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष वाले आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमको शिला लेख मिल जाएंगे, या फिर हमारे पास बहुत सारी चीजें ऐसी लिखी हुई रहेगी, वो चीजें इसके ऊपर शामिल कर ली जाती है, ठीक है। आगे की तरफ यदि हम बात करें तो कौन-कौन से ऐसे हिस्से हो जाते हैं जो धार्मिक को बताते हैं, जैसे, है ना, धार्मिक के बारे में हम बात कर ले तो धार्मिक, धार्मिक, बाकी हम तो पुरातात्विक स्रोत तो हम इसके पहले देख चुके हैं, उसके अलावा साथ ही साथ में जैसे जैसे टॉपिक कवर होता जाएगा वैसे वैसे धार्मिक साक्ष्य के बारे में भी मैं आपको बताता चलूंगा। जैसे सूरदास, सूरदास, तुलसीदास, सूरदास ने, तुलसीदास ने, मीराबाई ने, है ना, ये सब क्या थे, ये धार्मिक रूप से रचनाएं करते थे, ठीक है। रसखान हो गए, रसखान हो गए, ये पूर्ण रूप से धार्मिक रूप से क्या करते थे, व्याख्यान करते थे। धार्मिक रूप के, के अलावा अब जो हमारे आ जाते हैं कौन से, धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष। अब धर्मनिरपेक्ष में देख लेते हैं कि धर्मनिरपेक्ष किस प्रकार की, है ना, धर्मनिरपेक्ष किस प्रकार के साहित्य आ जाते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या हो जाता है, धर्मनिरपेक्ष क्या हो जाता है, लोक साहित्य भी इनको बोलते हैं, धर्मनिरपेक्ष साहित्य या फिर लोक साहित्य। लोक साहित्य मतलब जो जनसाधारण, जनसाधारण से संबंधित होते हैं। कुछ लोग मतलब अपने राजा का बखान करते हैं, कुछ कवि होते हैं, कुछ रचनाएं होती है, किसी ने जीवनी लिखी, किसी ने खुद की आत्मकथा लिख दी, वो सभी हो जाते हैं, ठीक है। उन सभी को हमको देखना है। ये मध्य युग के हमारे क्या हो जाएंगे, ये हमारे मध्य युग के स्रोत हो जाएंगे। तो इसमें अब हम वापस से लिस्ट देखना चालू कर दे, कर देते हैं, ठीक है। फत-, फतहनामा पहला कौन सा आ जाता है? फतहनामा। अब ये जो फतहनामा है, है ना, इसे चचनामा भी कहा जाता है। फतहनामा को क्या बोला जाता है? चचनामा भी कहा जाता है। और ये सिंध इतिहास, सिंध इतिहास के बारे में जानकारी देता है। सिंध इतिहास हमको किससे पता चलता है? फतहनामा से हमें ये पता चलता है। दूसरा आ जाता है राज तरंगिणी। कौन सा आ जाता है? राज, राज तरंगिणी। इससे हमें है ना पता चलता है किसका? कश्मीर का इतिहास लिखा किसने? कल्हण। कल्हण ने इसने रचना करी और कश्मीर, कश्मीर इतिहास, कश्मीर इतिहास के बारे में ये हमें जानकारी देता है। उसके बाद आ जाता है तुज्क ए बाबरी। तुज्क ए बाबरी, तुजुक ए बाबरी मतलब क्या हो जाता है? बाबर की कृति है ये। किसने लिखी? बाबर ने। और तुजुक ए बाबरी अल्टीमेटली है क्या? आत्मकथा है किसकी? बाबर की आत्मकथा। जैसे आप आपके बारे में कथा लिखे कि मेरा जन्म यहाँ हुआ था, मैं इतना बड़ा हुआ, तब मैंने शिक्षा ग्रहण करी, यहाँ से करी, ये वो, तो वो सब चीज़ें क्या हो जाता है, ये हो जाती है आपकी आत्मकथा। नेक्स्ट आ जाते हैं हुमायूं नामा, है ना। हुमायूं नामा जो था वो लिखी किसने? गुलबदन बेगम ने लिखी। बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम ने क्या क्या लिखी? हुमायूं नामा लिखी। ये भी क्या है? आत्मकथा है, आत्मकथा हुमायूं की, लेकिन किसने लिखी? गुलबदन बेगम ने उनके लिए लिखी। तुज्क ए जहांगीरी, नेक्स्ट आ जाता है तुज्क ए जहांगीरी, ठीक है। इससे जहांगीर के शासन के बारे, काल के बारे में पता चलता है। जहांगीर शासन, शासन के बारे में इसमें पता चलता है। और ये भी क्या है? जहांगीर की आत्मकथा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक आत्मकथा जो थी हुमायूं नामा, ये याद रखिए हुमायूं ने नहीं लिखी, किसने लिखी? किसने लिखी? गुलबदन बेगम ने यहाँ पर ये कथा लिखी, ठीक है। अब ये जो उस समय की है ना, ये सब जो है उस समय की सामाजिक स्थिति, सामाजिक आर्थिक है ना, सामाजिक स्थिति, आर्थिक स्थिति के बारे में सर्वाधिक प्रकाश डालती है ये सभी चीजों के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है तारीख, तारीखे शेरशाही, तारीख ए शेरशाही, ठीक है, तो एकदम आपको पता चल गया होगा किसके भी, किसके बारे में बताएगा ये। उसके पहले आने वाले लोधी वंश प्लस सूर वंश, लोधी वंश और सूर वंश के बारे में जानकारी देता है और ये भी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जानकारी देता है, है ना। शेर शाह सूरी के बारे में ये ज़्यादातर बताता है। नेक्स्ट है अबुल फजल की अकबरनामा। अकबरनामा, अकबरनामा किसका है? अबुल फजल, अबुल फजल का अकबरनामा। ठीक है, <clears throat> ये अकबरकालीन इतिहास के बारे में पता करने का इतिहास का सबसे अच्छा ग्रंथ है, है ना। इसके बारे में अकबर के समय की सभी जानकारी मिलती है, जैसे सामाजिक, सांस्कृतिक, क्योंकि अकबर के समय सांस्कृतिक बहुत ही अच्छा हिस्सा माना जाता है, ठीक है। और उसके अलावा आर्थिक, आर्थिक स्थिति, क्योंकि इन्होंने कुछ कर कम करे, कुछ चलाए, कुछ हटाए, है ना, ऐसी बहुत सारी चीज़ें इसके बीच में होती रही। तो ये सब क्या हो जाते हैं, सामाजिक आर्थिक स्रोत इसके हो जाते हैं। तो आपको इन सब चीज़ों को याद रखना है कि सामाजिक स्रोत कौन से, आर्थिक स्रोत कौन से है, ठीक है, और किसने किसके बारे में बताया है, है ना। नेक्स्ट है बादशाह नामा, है ना। बादशाह नामा किस कौन सा, बादशाह, बादशाह नामा, बादशाह नामा जो है, है ना, शाहजहां के काल के बारे में बताता है, लेकिन इसे लिखा किसने, अबुल हमीद लाहौरी ने। अबुल हमीद लाहौरी द्वारा इसे लिखा गया और किसके, शाहजहां के, शाहजहां के शासन के बारे में बताता है। शासन विवरण, शासन के विवरण के बारे में हमें ये पूरी तरीके से बताता है, ठीक है। उसके अलावा, है ना, आगे कुछ और भी चीज आ जाती है, है ना, ठीक है। औरंगजेब के खाफी खां जो है, है ना, खाफी खां जो लिखता है अपना ग्रंथ, देखिए नाम है मुंतख, है ना, मुंतख ब उल्लुबाब, है ना, मुंतख उल्लुबाब। ये किसके बारे में जानकारी मिलती है? औरंगजेब के बारे में, औरंगजेब के बारे में जानकारी मिलती है। बारे में जो जानकारी देता है वो कौन सा है? मुंतख, है ना, मुंतख उल्लुबाब, है ना, खाफी खां द्वारा ये लिखा हुआ है, ठीक है। उसके अलावा आ जाते हैं, है ना, जायसी द्वारा लिखा हुआ, मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखा हुआ पद्मावत, है ना। पद्मावत किसने लिखा? मलिक मोहम्मद जायसी, ठीक है। इसी के ऊपर ही पद्मावती, पद्मावत मूवी बनी हुई है, बहुत विवाद में छाई रही थी। किसने? मलिक मोहम्मद जायसी, ठीक है। रानी पद्मिनी के बारे में इसमें बताया गया है, ठीक है। और फिर दक्षिण की सामाजिक स्थिति के बारे में भी इसमें बताया गया है, ठीक है। अमीर खुसरो, फिर आ जाते हैं एक महान, एक इतिहासकार भी बोल सकते हैं, इन्होंने जो चीज़ें लिखी, महान लेखक, और भी बहुत सारी इन्होंने आगे हम जब वो पढ़ेंगे हमारी जो कला संस्कृति, उसमें हम बहुत सारी इसकी चर्चा करेंगे। अमीर खुसरो, है ना, अमीर खुसरो, है ना, इनकी कृतियां यदि बात की जाए तो 1289, है ना, 1289 ईस्वी से लेकर 1325 ईस्वी के मध्य लिखी गई, है ना। बारह सौ उनबे से लेकर 1325 ईस्वी के मध्य इनकी पूरी कृतियां लिखी गई, ठीक है। फिर जलालुद्दीन खिलजी के सैन्य अभियानों को इन्होंने बहुत ही अच्छे से बताया, ठीक है। जलालुद्दीन खिलजी, खिलजी के समय तो आपको पता ही है, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाता है खजाइन, खजाइन उल फुतूह, अलाउद्दीन की गुजरात विजय के बारे में बताता है, मालवा विजय, वारंगल विजय का वर्णन यहाँ पर करता है, ठीक है। उसके अलावा मलिक काफूर के बारे में भी यही बताता है, है ना। जितनी भी मैंने चीजें आपको बताई वो आप और नोट करते चले, ठीक है। ये सब क्या आ जाता है, ये किसके बारे में था? अमीर खुसरो के बारे में हो गया। अब यहाँ से हम देख लेते हैं क्या, यहाँ पे हम एक और चीज देख लेते हैं, यहाँ पर विदेशी यात्रियों का वर्णन भी हमको कुछ मिलता है, है ना। यहाँ पर विदेशी यात्रियों का वर्णन भी हमको मिलता है, विदेशी यात्रियों का वर्णन, विदेशी यात्रियों का क्या वर्णन हमको यहाँ पर मिलता है, कौन-कौन से विदेशी यात्री इस समय आए थे और उन्होंने क्या-क्या करा। तेरहवीं शताब्दी, तेरहवीं शताब्दी में यहाँ पर एक विदेश से आए थे, है ना, विदेश से एक बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति आए थे जिनको, जिनका नाम आ जाता है क्या, मार्को पोलो। मार्को पोलो ये कहाँ से आए थे? ये वेनिस के रहने वाले थे, है ना, ये वेनिस से रहने आए थे और इन्होंने दक्षिण भारत की सामाजिक आर्थिक स्थिति के बारे में बताया। कहाँ की बताया? दक्षिण भारत की सामाजिक और आर्थिक स्थिति के बारे में यहाँ पर पूरी तरीके से वर्णन करा। सामाजिक आर्थिक स्थिति के बारे में ये पूरी तरीके से बताते हैं कि दक्षिण भारत में कैसी स्थिति हुआ करती थी। उसके अलावा एक आते हैं इब्न बतूता, ठीक है, इब्न बतूता ये कहाँ के रहने वाले थे, ये आप मुझे बताइए कमेंट में, है ना। आप कमेंट कीजिए और बताइए कि ये कहाँ के रहने वाले थे, ठीक है। तो इब्न बतूता, ठीक, इन्होंने सामाजिक आर्थिक, है ना, बहुत ही अच्छा वर्णन करा है सामाजिक आर्थिक स्थिति का, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक, है ना, एमबीटी के शासनकाल में आए थे ये, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आए थे, है ना, और ये सामाजिक स्थिति का वर्णन करते हैं, ठीक है। तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय की जानकारी यदि हमें मिलती है तो इब्न बतूता के वर्णन से भी मिलती है, है ना। नेक्स्ट आ जाते हैं निकोलो कॉन्टी, नाम है Niccolo Conti, Niccolo de Conti. ये आ जाते हैं कब, 1419 से लेकर 1419 से लेकर 1444 ईस्वी तक, है ना, 1444 ईस्वी के बीच में ये अपने पूरे क्षेत्र में भारत पर विकास डालते हैं, ठीक है। उसके अलावा आ जाते हैं अब्दुल रज्जाक, अब्दुल रज्जाक, अब्दुल रज्जाक आते हैं। और अब्दुल रज्जाक जो है विजयनगर के बारे में, विजय नगर के बारे में यहाँ पर विस्तृत जानकारी हमें प्रदान करते हैं। वहाँ पर सामाजिक स्थिति कैसी थी, आर्थिक स्थिति कैसी थी, राजनीतिक प्रभाव वहाँ पर कैसा था, सभी चीज़ के बारे में ये हमको बताते हैं, ठीक है। उसके अलावा आज आगे आते हैं बर्नी। आगे बात की जाए तो बर्नी ये मुगल कालीन है ना, ये कब किस समय आए थे, मुगलों के समय आए थे, और उस समय की सामाजिक आर्थिक राजनीतिक सभी स्थितियों के बारे में ये वर्णन करते हैं। और आगे जाकर जहांगीर के समय, जहांगीर के समय जो प्रमुख लोग आते हैं, है ना, टॉमस रो, टॉमस रो आ जाते हैं, फिर विलियम हॉकिंस आ जाते हैं, विलियम, विलियम हॉकिंस आ जाते हैं, और फिर डी लेट, डी लेट आते हैं और पेल आते हैं। ये समय उस, ये समय वो था जहां पर यूरोपियों का आगमन होने लगा था मुगल काल में। यहाँ से मुगल, अ, काल इसके बाद से धीरे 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 खत्म होता चलेगा, है ना, और स्थितियां वैसी बन जाएगी, ठीक है। ऐसी स्थितियां बन जाएगी कि वहाँ पर लैप्स होने लगेगा, कोलैप्स होता जाएगा धीरे धीरे धीरे, फिर जहांगीर, फिर उसके बाद अकबर द्वितीय और एकदम ख़त्म, ठीक है। तो मुगल काल वहाँ पर क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से ध्वस्त हो जाएगा। तो इन्होंने ही इन सब ने आर्थिक स्थिति के बारे में ज़्यादातर वर्णन करा। आर्थिक स्थिति के बारे में क्यों, क्योंकि ये तो आए ही व्यापार करने थे। विदेशी जो भारत आए थे वो सामान्य रूप से व्यापार करने ही आए थे, है ना। ये जो टॉपिक हमारे चल रहे हैं इसके अंदर जो थ्री फाइव इलेवन मार्कर में जस्ट आपको इसके बाद बताने वाला हूं, जो हमारे लास्ट क्लास थी, है ना, लास्ट क्लास के इसमें डिस्कस करूंगा, है ना। सिंपल सी बात आप समझ लें, जो लास्ट क्लास हमारी होगी उसके थ्री मार्कर फाइव मार्कर यहां पर बात की जाएगी। फिर इस क्लास की अगली पांचवी क्लास में हम डिस्कशन करेंगे, पांचवी क्लास में हमारे अगले डिस्कशन के लिए हम आएंगे, ठीक है। उसके अलावा ये जो स्रोत हमने देखे ये तो सब साहित्यिक रूप से विदेशी वर्णन हो गए। उसके अलावा यदि हम कुछ और स्रोतों की बात करें तो कुछ और स्रोत हमारे हो जाते हैं, जैसे हम बात करें तो है ना स्मारक, स्मारक बहुत सारे स्मारक उस समय पर बनाए गए, है ना। जैसे कांचीपुरम का कैलाश मंदिर हो गया, तंजावर में राजराज प्रथम का द्वारा बनाया गया मंदिर, बृहदीश्वर के मंदिर, चोल सम्राटों द्वारा बनाए गए मंदिर, ठीक है, मथुरा, उड़ीसा, आबू के मंदिर, राजपूत कालीन स्थापत्य कला, मूर्ति कला, सांस्कृतिक जीवन, ऐसी बहुत सारी चीज है। ढाई दिन का झोपड़ा, है ना, नामक इमारत, कुतुब मीनार, है ना, गुलाम वंश की स्थितियां, और ये सब चीजें इसके अंतर्गत ये बहुत सारी बताई गई, ठीक है। बाबर का बाबर, अकबर, जहांगीर द्वारा निर्मित बहुत सारी इमारतें, ये सब हम वास्तुकला और इसके अंदर सब कुछ देखेंगे, ठीक है। स्मारक हो गए। उसके अलावा इनके सिक्के, इन्होंने स्वर्ण मुद्राएं चलाई, चांदी की मुद्राएं चलाई, तांबे की मुद्रा चलाई, उनके बारे में बहुत सारा अध्ययन हो जाता है और मुद्राएं हो जाती है, ठीक है। उसके अलावा अंतिम आ जाते अभिलेख, है ना, जो पत्थरों पर इन्होंने खुदवाए वो अभिलेख भी इसका क्या है, महत्वपूर्ण स्रोत बनकर सामने आ जाता है। बहुत सारे जैसे पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट, चोल, चेर, पांड्य, विजयनगर साम्राज्य, ठीक है। उसके अलावा पाल हो गए, है ना, उत्तर की तरफ हो गए, दक्षिण की तरफ हो गए, पूरा पश्चिम, हर जगह पर यहाँ पर हमें बहुत सारे स्रोत देखने को मिलते हैं। ये सभी स्रोत हमारे किसके द्वारा दर्शाए गए हुए, इन सबके द्वारा बताए गए हैं, ठीक है। तो ये हो जाते हैं हमारे मध्यकालीन भारत को बताने के स्रोत, ठीक है। अब आधुनिक काल, आधुनिक काल के स्रोत, आधुनिक काल के ऐसे कौन से स्रोत हैं जिनके बारे में हम वर्णन करते। देखो आधुनिक काल तक आते आते हमारे पास इतनी सारी चीजें हो चुकी थी कि आधुनिक काल को बताना बहुत ही आसान हो गया था, ठीक है। यहाँ पर किसी सामग्री का अभाव नहीं था, यहाँ पर प्रेस आ चुकी थी इस समय, बहुत सामाजिक आर्थिक स्थिति, सांस्कृतिक स्थिति, सब कुछ, क्योंकि यहाँ पर विदेशी भी आ चुके थे, विदेशी कंपनियों को भारत में आगमन होता है, वहीं से आधुनिक काल शुरू हो जाता है, वहीं से सभी स्थितियां बनना शुरू होती है। तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर अभिलेख कार्यालय बन चुके थे, है ना, चरणबद्ध तरीके से उनका प्रकाशन भी किया जा रहा था, सब चीजें इसके अंदर बताई हुई है, ठीक है। तो जैसे हम बात करें कि कोई भी अपना यात्रा वृत्तांत लिखता है, है ना, यहाँ पर कुछ सोर्स के बारे में देख लेते हैं। यात्रा वृत्तांत, ठीक है, कि आपने क्या यात्रा करी उसके बारे में जानकारी। फिर उसके अलावा प्रेस, है ना, मतलब अखबार, ठीक है, पत्र, पत्रिकाएं, ठीक है, उसके अलावा घोषणाएं, घोषणाएं जो की जाती थी, घोषणाएं भी क्या है उस समय की, जैसे मार्ले मिंटो सुधार, ठीक है, फिर उसके बाद आ गया कि प्रेस, प्रेस एक्ट आ गया। तो ऐसे ये सब भी चीज़ क्या है सुधार के अंतर्गत हमारी आ जाती है कि उस समय के क्या सुधार किए गए और सुधार कैसे किए जा रहे थे, ठीक है। उसके अलावा रचनाएं, आपने बहुत सारी रचनाएं देखी है जो देशभक्ति के ऊपर लिखी हुई है, है ना। इन सब चीज़ों से भी हमें क्या मिलती है, जानकारी मिलती है आधुनिक भारत की। तो हम इसको आधुनिक भारत जैसे शुरू होगा उस समय हम इसकी गणना करेंगे, उस समय इसकी हम बात करेंगे, ठीक है। तो ये लेक्चर हमारा यहीं तक था। हमने पूरे स्रोतों को खत्म कर लिया है, किस प्रकार से स्रोत हमारे हेल्प करते हैं, किस प्रकार से हमें स्रोत मिले, इसी का प्री लेक्चर भी हम बनाएंगे, है ना। फिर उसके बाद हम अगले लेक्चर की तरफ चलने वाले हैं, जो हमारा अगला सेक्शन होगा प्रागैतिहासिक काल, ठीक है। फिर ताम्र पाषाण काल की तरफ हम चलेंगे, फिर उसके बाद हम आ जाएंगे किसमें, हमारी हड़प्पा सभ्यता की ओर आ जाएंगे, ठीक है। तो मुख्य रूप से हमारी हड़प्पा सभ्यता बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां से भी क्वेश्चन बनते हैं, प्री में भी, मेंस में भी, ठीक है। अब हम आ जाते हैं कि हमारा जो लास्ट लेक्चर था, है ना, लास्ट लेक्चर में हमने कितने प्रश्नों के बारे में जानकारी ली, है ना, कौन-कौन सी चीजें हमने पढ़ ली थी और कौन-कौन से प्रश्न उसमें से बनकर आते हैं। सबसे पहले थ्री मार्कर, थ्री मार्कर के बारे में बात करूं, लास्ट क्लास के बात कर रहा हूं ना, लास्ट क्लास में हमने कौन-कौन से देख लिए थे। तो प्रश्न पहला है त्रिपिटक। त्रिपिटक क्या होते हैं ये आपको बताना है, ठीक है। थ्री मार्कर की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा यदि हम बात करें कि बौद्ध ग्रंथों की भाषा, बौद्ध ग्रंथों की भाषा सामान्य रूप से कौन सी थी, मैंने आपको दूसरी भी बता रखी है, है ना। तो सामान्य रूप से उनकी भाषा कौन सी थी, ठीक है। उसके अलावा जो आ जाता है तीसरा प्रश्न है अंगुत्तर, अंगुत्तर निकाय। मैं आपको पहले ही बोल के रखा हूं कि मैं लगभग तीन सौ, चार सौ, चार सौ से पाँच सौ की गारंटी मैं देता हूं कि मैं आपको थ्री मार्कर करवा दूंगा। यहां पर चार सौ, पाँच सौ थ्री मार्कर आपके सामने ऐसे नाचेंगे, है ना, ठीक है। अंगुत्तर निकाय हो गया हमारा, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाता है बुद्ध चरित्र, ठीक है, बुद्ध चरित्र ये आपको थ्री मार्कर लिखकर लाना है, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट आ जाता है आगम। आगम क्या होते हैं ये आपको बताना है, बुद्ध चरित्र के बारे में बताना है, बुद्ध चरित्र क्या है, किसने लिखी, क्या हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद जाते हैं अगले में भगवती, भगवती सूत्र, भगवती सूत्र क्या है, इसके बारे में क्या जानकारी मिलती है, है ना। फिर आ जाता है कल्प सूत्र, कल्प सूत्र बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। फिर उसके बाद हम कुछ और बात कर लेते हैं, जैसे मुद्रा राक्षस, है ना, मुद्रा राक्षस बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। उसके अलावा आ जाते हैं मालविका, मालविका अग्निमित्रम, मालविका अग्निमित्रम ये किसने लिखी, ठीक है। और भी बहुत सारी है जिनको आप डायरेक्ट डायरेक्ट सीधे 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 आ, बता सकते हैं। ग्यारहवें दसवें नंबर पे आ जाता है मैगस्थनीच, मैगस्थनीच, है ना, मैगस्थनीच ये कौन है, है ना, और इन्होंने क्या करा, ठीक है। फिर आ जाते हैं ग्यारहवें नंबर पर मैगस्थनीज के बारे में आ जाता है natural historica, natural historica, natural historica ये किसकी पुस्तक है, किसने लिखी, क्या था इसमें, है ना। उसके बाद आ जाते हैं बारह नंबर पर, ये है सी यू की, सी यू की, सी यू की क्या है, ठीक है। उसके अलावा आ जाते हैं हम किसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है अलबरूनी, अलबरूनी, अलबरूनी ये कौन है और इन्होंने क्या करा, है ना। फिर उसके बाद आ जाते हैं, हम्म, बहुत सारे हैं इसमें तो, तहकीक, तहकीक ए हिंद, तहकीक ए हिंद, ठीक है। ये इसमें से थ्री मार्कर हमारे बन के आ जाते हैं, ठीक है। ये इतने सारे थ्री मार्कर है और भी बहुत सारे इसके अंतर्गत है, है ना, लेकिन ये सभी लगभग लगभग इन्हीं से संबंधित है, है ना। यदि अपन फाइव मार्कर के बारे में बात करें, फाइव मार्कर के क्वेश्चन के बारे में बात करें, तो यहाँ से क्वेश्चन जो बनते हुए दिखाई देते हैं, है ना, तो वो हम बोल सकते हैं कि जैन व बौद्ध, जैन व बौद्ध जो साहित्यिक स्रोत है, साहित्यिक स्रोत जो है, स्रोतों का वर्णन कीजिए, है ना। साहित्यिक स्रोत कौन कौन से हैं? जैन और बौद्ध से संबंधित साहित्यिक वर्णन आपको बताना है। उसके अलावा दूसरा क्वेश्चन ये बन जाता है, मध्यकालीन, मध्यकालीन इतिहास, इतिहास को जानने के, जानने के कौन से स्रोत के बारे में बात करें हम यहाँ पर? अधार्मिक, है ना, धर्मनिरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष साक्ष्य बताइए, साक्ष्य बताइए कौन कौन से साक्ष्य होते हैं, धर्मनिरपेक्ष साक्ष्य कौन कौन से हैं जिससे मध्यकालीन भारत के बारे में जानकारी हमको मिलती है, तो आपको ये बताना है। उसके अलावा विदेशी विवरण, है ना, विदेशी, विदेशी विवरण, विदेशी विवरण से भारत, भारत, भारत की किन स्थितियों के बारे में, स्थितियों के बारे में, बारे में जानकारी मिलती है, मिलती है। अच्छा, मेंस के भी मैं आपको लगभग 100 क्वेश्चन करवा दूंगा यहाँ पर। मेंस के 5 मार्कर, मेंस के 5 मार्कर जो क्वेश्चन है ना, 100 से 200 क्वेश्चन आपके सामने फिर से नाचेंगे, मैं आपको बोल रहा हूँ, है ना। सी हो गया। डी एक और क्वेश्चन हम इसके अंदर से बनाते हैं, है ना, या फिर हम ऐसा बता दें कि साहित्यिक, साहित्यिक स्रोत इतिहास को जानने, इतिहास को जानने के लिए कहाँ तक उपयुक्त है, तक उपयुक्त है, ये बताना है कहाँ तक उपयुक्त है। ये बहुत ही मतलब शानदार क्वेश्चन है, है ना। तो आप बताइए, आप दिमाग लगाइए, ऐसा क्वेश्चन डायरेक्ट आपको रखा हुआ तो नहीं मिलेगा कहीं पर कि कहाँ तक उपयुक्त है और बाकी सब चीज़ें। तो ये आपको तो क्या करना पड़ेगा, ये तो अब आपको ढूंढना पड़ेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा, सब चीज़ निकालनी पड़ेगी, है ना, तब जाकर आपको ये सब चीज़ें मिलेगी। तो यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर लगभग 14 क्वेश्चन यहाँ पर 3 मार्कर लिखे हुए हैं और पूरी तरीके से दूसरे क्वेश्चन यहाँ पर लिखे हुए हैं, है ना। 14 तो यहाँ पर लिखे हुए हैं, एक और डाल ही देता हूँ तो पूरे 15 हो ही जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर हमको मिल जाता है एक और क्वेश्चन जो है, हम्म, वो है हर्षचरित्र। हर्ष चरित्र, ठीक है, हर्षचरित्र जो है ये किसने लिखी है ना, तो ये आपको बताना है, इसके बारे में आपको जानकारी देनी है। थ्री मार्कर पंद्रह मैंने आपको बता दिए और चार आपके बाजू में यहाँ पर रखे हुए हैं, है ना, तो इनको आपको सॉल्व करना है। आप यहाँ पर चैट कर सकते हैं, आप बता सकते हैं, आप लिखें, है ना, लिखें और भेजें, लिखें और भेजें, है ना। आप मेरे चैनल पर तो जुड़े ही हुए हैं, ठीक है, और आपको जानकारी होगी भी, इसकी एप्लीकेशन भी है, एप्लीकेशन भी है, मैप माइंड्स के नाम से ही आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगी प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर ये लेक्चर वहाँ पर भी अवेलेबल होगा, यहाँ पर भी ये अवेलेबल होगा, तो दोनों चीज़ों को यहाँ पर याद रखें, ठीक है। चलिए तो फिर चलते हैं आज के लेक्चर में, या आज के लेक्चर में हम यहीं तक ही बात करते हैं, फिर हम बात करेंगे आगे, ठीक है। आगे हम बात करने वाले हैं, मैंने आपको बता दिया दो टॉपिक है, फिर हड़प्पा सभ्यता की ओर चल रहे हैं, उसमें बहुत सारी मैपिंग के हिसाब से मैं आप लोगों को ऐसा समझाऊंगा, है ना, क्योंकि इसमें देखिए, इसमें मैपिंग क्या है, ये तो पूरा फैक्चुअल डाटा है। मैपिंग के हिसाब से जब समझाऊंगा ना, हर चीज़ को ऐसा ड्रॉ करेंगे और समझेंगे मस्त तरीके से, ठीक है। चलिए आज का लेक्चर यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank you so much. मेरा नाम है ANKIT BINJWA, आप बने रहिए मैप माइंड्स के साथ में। नमस्कार, थैंक यू सो मच।